अगर आप दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे हो तो दोनों के प्रोफाइल के नीचे आपको in the chat, in the chat आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप दोनों आपस में चैट कर रहे हो तो In The Chat दिख रहा है तो ठीक, लेकिन सामने वाले को ये पता है कि सिर्फ आप उसी से बात करते हो और बाद में आपने क्या किया, इसको बैक कर दिया और आप यहाँ पे हो गए एक्टिव now, तो सामने वाले को ये पता चल जाएगा कि आप उसका चैट बैक करके किसी और से बात करने लगे और वहाँ पे एक्टिव now लिख देगा। और फिर जैसे ही आप इसके चैट में जाओगे तो फिर लिख देगा In The Chat. तो सामने वाले को ये डाउट हो जाएगा कि अरे यार ये मेरे से तो बात कर ही रहा है और सामने वाले और किसी और से भी बात कर रहा है। तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर इसका मतलब भी बताऊंगा और इस चीज को कैसे बंद करना है ये भी मैं बताऊंगा कि यहाँ पे सिर्फ एक्टिव now ही लिखे, In The Chat ना लिखे। अगर आप सभी ने अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि हमें इस तरीके से मोटिवेट और मिलता है ऐसी वीडियो बनाने के लिए। दोस्तों क्या आप सभी एक Instagram चलाते हो और Instagram चलाते होंगे तो आप सभी इस चीज़ को तो बहुत ही अच्छे से जानते होंगे कि एक्टिव now का मतलब होता है कि अभी सामने वाला पर्सन जो है वो क्या है, ऑनलाइन है। लेकिन Instagram के अंदर एक नया अपडेट आ चुका है और वो अपडेट ये है कि जैसे ही आप और वो दोनों एक दूसरे के चैट में रहोगे तो यहाँ पे आपको भी लिख देगा In The Chat और सामने वाले को भी लिख देगा In The Chat. इसका मतलब ये हुआ कि आप दोनों एक दूसरे के चैट में अभी ऑनलाइन हो। तो आप सभी इसका मतलब तो समझ गए कि In The Chat का मतलब क्या होता है। In The Chat का मतलब ये होता है दोस्तों कि आप दोनों अभी एक दूसरे के चैट में एक्टिव हो। अब देखो जैसे ही मैं अगर उस फोन के अंदर बैक करूंगा तो देखो यहाँ पे लिख देगा एक्टिव now, और जैसे ही मैं इस चैट के अंदर आ जाऊंगा यहाँ पे लिख देगा In The Chat. और या फिर आप अगर यहाँ से बैक कर दोगे उसका चैट तो उसके फोन में लिख देगा एक्टिव now, और जैसे ही आप उसके चैट के अंदर आ जाओगे तो उसके फोन में लिख देगा In The Chat. तो आज की वीडियो का बनाने का मेरा मेन मकसद यही था कि आप सभी को मैं समझा दूं कि In The Chat का जो मीनिंग है वो क्या है, यानी कि इसका मतलब क्या है और ये Instagram के अंदर क्यों है। In The Chat जो लिख रहा है उस चीज़ को आप डिसेबल भी कर सकते हो, लेकिन कैसे, उसके लिए आपको यहाँ पे बैक करना होगा, फिर से बैक करना होगा। यहाँ पे आपको प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको तीन लाइन का ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है, एक्टिविटी स्टेटस के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा so when you are active together. तो अगर आप इसको बंद कर दोगे तो सिर्फ एक्टिव नाउ वाला देखेगा, लेकिन अगर आप उसके चैट के अंदर जाओगे तो वो चीज़ आपको ना उसको दोनों को भी नहीं दिखेगा। उसके चैट में हूँ और वो भी मेरे चैट के अंदर है, लेकिन यहाँ से देखो मैंने हाई मैसेज लिखा, उसके पास मैसेज पहुंच गया। अगर उसने मुझे कुछ मैसेज लिखा तो मेरे पास पहुंच गया, यानी कि हम दोनों एक दूसरे के चैट में अभी ऑनलाइन हैं, लेकिन यहाँ पे एक्टिव नाउ और यहाँ पे भी एक्टिव नाउ दिख रहा है। तो इस चीज़ को आज आप सभी अच्छे से समझ चुके होंगे कि कैसे इस चीज़ को बंद करना है।